सो जय हिंद साथियों, स्वागत है आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल बिग जोश में। तो साथियों, उम्मीद करता हूं कि आप सभी स्वस्थ होंगे। तो यूपी स्पेशल की आज की इस क्लास में मैं आप सभी के लिए उत्तर प्रदेश की कला, उत्सव एवं मेले से संबंधित महत्वपूर्ण प्रश्न लेकर आया हूं, जो कि आने वाली उत्तर प्रदेश की सभी परीक्षाओं की दृष्टि से अत्यंत महत्वपूर्ण होने वाली है। तो और आज की इस क्लास में दिए गए सभी प्रश्न गत वर्ष में किसी न किसी एग्जाम में जरूर पूछे जा चुके हैं। तो I hope आप सभी लोगों के लिए ये वीडियो बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाली है। तो वीडियो शुरू करने से पहले आपसे एक छोटा सा रिक्वेस्ट है, अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक ज़रूर कीजिएगा, चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। आइए देखते हैं, जैसे हमारा पहला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा उत्तर प्रदेश का लोक नृत्य नहीं है? आप लोग को बताना है कि इन चारों ऑप्शन में से कौन सा उत्तर प्रदेश का लोक नृत्य नहीं है। देखिए मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, जो कि यूपी पीसीएस प्री 2010 में पूछा गया क्वेश्चन है। हमारा ऑप्शन ए है चरकुला, रास, कर्मा, मुरिया। तो आप लोग ऊपर के तीनों ऑप्शन जरूर सुने होंगे, चरकुला, रास और कर्मा, लेकिन आप लोग मुरिया नहीं सुने होंगे। तो हमारा राइट आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा, मुरिया, जो कि उत्तर प्रदेश का लोक नृत्य नहीं है। बढ़ते अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। राई लोक नृत्य है, यूपी पीसीएस प्री और मेन 2010 में दोनों में पूछा हुआ क्वेश्चन है, काफ़ी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। आप लोग को बताना है कि राई लोक नृत्य है कहाँ का लोक नृत्य है? अवध का, पूर्वांचल का, बुंदेलखंड का, रुहेलखंड का। तो इसमें हमारा राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा, बुंदेलखंड का। राई जो है बुंदेलखंड का लोक नृत्य है। बढ़ते अपने नए क्वेश्चन की तरफ। भातखंडे संगीत संस्थान लखनऊ डीम्ड विश्वविद्यालय बना, आपको बताना है कि किस वर्ष बना था। पीसीएस मेन 2009 में पूछा हुआ क्वेश्चन है। हमारा ऑप्शन ए है उन्नीस सौ अंठानवे में, 2003 में, 2001 में, 2004 में। तो हमारा राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा, 2001 में भातखंडे संगीत संस्थान जो कि लखनऊ में स्थित है वो डीम्ड विश्वविद्यालय बना। बढ़ते अपने नए क्वेश्चन की तरफ। चित्र सत्यम शिवम सुंदरम की रचना की थी, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, जो कि यूपी पीसीएस मेन 2009 में पूछा हुआ क्वेश्चन है। हमारा ऑप्शन ए है महेंद्रनाथ सिंह ने, नंदकिशोर शर्मा ने, शिवनंद नौटियाल ने, विश्वनाथ मेहता ने। तो इसमें हमारा राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा, शिवनंदन नौटियाल ने। शिवनंदन नौटियाल ने सत्यम शिवम सुंदरम की रचना की थी। बढ़ते अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ।
चित्रकला की मुगल शैली का आरंभ किया गया था। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है जो कि यूपीपीसीएस मेन 2009 और 2012 दोनों में पूछा हुआ क्वेश्चन है। हमारा ऑप्शन ए है अकबर ने, हुमायूं ने, जहांगीर ने, शाहजहां ने। तो हमारा राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा, हुमायूं ने चित्रकला की मुगल शैली का आरंभ किया था। बढ़ते अपने नए क्वेश्चन की तरफ। उत्तर प्रदेश में वर्षा के समय गाया जाने वाला लोकगीत है। देखिए उत्तर प्रदेश पुलिस 2018 में पूछा हुआ क्वेश्चन है जो काफ़ी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। ऑप्शन ए है रसिया, बिरहा, चैता, कजरी। तो इसमें हमारा राइट आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा, कजरी। कजरी जो है कि उत्तर प्रदेश में वर्षा के समय गाया जाने वाला लोकगीत है। बढ़ते अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। प्रसिद्ध शास्त्रीय गायक भीमसेन जोशी संबंधित हैं। पीसीएस में 2008 में पूछा हुआ क्वेश्चन है। ऑप्शन ए है बनारस घराने से, किराना घराने से, लखनऊ घराने से, रामपुर घराने से। तो हमारा राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा, किराना घराने से। प्रसिद्ध गायक भीमसेन जोशी जिनका संबंध किराना घराने से है। बढ़ते अपने नए क्वेश्चन की तरफ। निम्न में से कौन कथक कलाकार नहीं है? पीसीएस मेन 2008 में पूछा हुआ क्वेश्चन है। ऑप्शन ए है बिरजू महाराज, लच्छू महाराज, किशन महाराज, सितारा देवी। तो इसमें हमारा ऑप्शन ए है बिरजू महाराज, लच्छू महाराज तथा सितारा देवी, ये तीनों संबंधित हैं, लेकिन किशन महाराज जो है इनका संबंध कथक से नहीं है। अतः हमारा राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा, किशन महाराज, जो कि कथक से संबंधित नहीं है। बढ़ते अपने नए क्वेश्चन की तरफ। उत्तर प्रदेश का मुख्य लोक नृत्य है। आपको बताना है कि इन चारों में से उत्तर प्रदेश का प्रमुख लोक नृत्य कौन सा है। धोबिया है, राई है, सायरा है। तो ये तीनों हमारा उत्तर प्रदेश का प्रमुख लोक नृत्य है। तो हमारा राइट आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा, उपयुक्त सभी। बढ़ते अपने नए क्वेश्चन की तरफ। निम्न में कौन बुंदेलखंड का लोक नृत्य नहीं है? आपको बताना है। देखिए पीसीएस मुख्य परीक्षा 2016 में पूछा हुआ क्वेश्चन है। ख्याल नृत्य, पाई डंडा नृत्य, बढ़ैया नृत्य, राई नृत्य। तो इसमें हमारा राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा, बढ़ैया नृत्य, जो कि बुंदेलखंड का लोक नृत्य नहीं है। बढ़ते अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अयोध्या के किस संगीतकार ने शास्त्रीय संगीत में टप्पा शैली का विकास किया? देखिए यूपीपी 2018 में पूछा हुआ क्वेश्चन है।
मुस्तरी बाई, खुशी महाराज, मेहदी खान, ठाकुर प्रसाद। तो इसमें हमारा राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा, खुशी महाराज। खुशी महाराज ने अयोध्या के संगीतकार के शास्त्रीय संगीत टप्पा शैली में विकास किया। बढ़ते अपने नए क्वेश्चन की तरफ। मेरठ में प्रत्येक वर्ष होली के बाद आयोजित किया जाने वाला रंग बिरंगा मेला है। देखिए ये भी उत्तर प्रदेश पुलिस 2018 में पूछा हुआ क्वेश्चन है। ऑप्शन ए है कुंभ मेला, नौचंदी मेला, गंगा मेला, सिकरी मेला। इसमें हमारा राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा, नौचंदी मेला। मेरठ में प्रत्येक वर्ष होली के बाद जो है कि नौचंदी मेले का आयोजन किया जाता है, जो कि काफ़ी रंग बिरंगा मेला होता है। बढ़ते अपने नए क्वेश्चन की तरफ। किस सूफी संत की वार्षिक उर्स पर देवा बाराबंकी में मेला लगता है? देखिए ये भी उत्तर प्रदेश पुलिस 2018 में पूछा हुआ क्वेश्चन है। ये गलती से आपका 28 हो गया, ये 18 है, 2018 में पूछा हुआ क्वेश्चन है। आपको बताना है निजामुद्दीन औलिया, वारिस अली, सलीम चिश्ती, मोइनुद्दीन चिश्ती। तो इसमें हमारा राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा, वारिस अली। वारिस अली सूफी संत हैं जिनके नाम पर वार्षिक मेला मनाया जाता है, जो कि बाराबंकी में स्थित है। बढ़ते अपने नए क्वेश्चन की तरफ। प्रसिद्ध सितार वादक इनायत खान किस घराने के थे? देखिए ये भी उत्तर प्रदेश पुलिस 2019 में पूछा हुआ क्वेश्चन है। हमारा ऑप्शन ए है एटा, औरैया, इटावा, फिरोजाबाद। तो हमारा राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा, इटावा। प्रसिद्ध सितार वादक इनायत खान इटावा घराने के थे। बढ़ते अपने नए क्वेश्चन की तरफ। निम्न में कौन लोकगीत बरसात के महीने में गाया जाता है? आपको बताना है कि इन चारों में से कौन सा लोकगीत जो है कि बरसात के महीने में गाया जाता है। ऑप्शन ए है चैती, गिद्धा, कजरी, करहवा। तो इसमें हमारा राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा, कजरी। कजरी जो है कि बरसात के महीने में गाया जाने वाला लोकगीत है। बढ़ते अपने लास्ट क्वेश्चन की तरफ। भारतीय शास्त्रीय संगीत का बाइबिल ग्रंथ कहा जाता है। बताइए इन चारों में से किसी जो है कि भारतीय शास्त्रीय संगीत का बाइबिल ग्रंथ भी कहा जाता है। ऑप्शन ए है नाट्यशास्त्र, नादविनाद, सूरसागर, सूफीनामा। तो इसमें हमारा राइट आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा, सूफीनामा। सूफीनामा को भारतीय शास्त्रीय संगीत का बाइबिल ग्रंथ भी कहा जाता है। तो साथियों आई होप आप सभी लोगों को वीडियो समझ आया होगा, सभी क्वेश्चन अच्छे से समझ आ गए होंगे। तो साथियों कोई भी डाउट हो तो कमेंट करके ज़रूर पूछ लीजिएगा। मिलते हैं नए क्लास में यूपी स्पेशल की एक नई टॉपिक के साथ। तब तक के लिए टेक केयर।